का जंगल ने यहाँ पर भी बोर्ड लगा रखा है जहाँ से कि आप लखनीया दरी वाटरफॉल की तरफ बढ़ेंगे। तो देखिए ये रास्ता जाता है लखनीया दरी वाटरफॉल की तरफ और वो सामने इधर ये चला जाएगा, नया हाईवे बना है तो वो सीधे देखिए चला जाएगा आपका रावस्टागंज की तरफ। तो देखिए यहाँ से हम लोग बढ़ते हैं आगे लखनिया दरी की तरफ और आपको अगर देखते हैं इसमें जैसा कि प्रशासन की पहले से पाबंदियाँ यहाँ पर थी कि आप यहाँ पर भ्रमण नहीं कर सकते हैं और देखते हैं इसमें क्या सीन बनता है, तो वहाँ पर चलने के बाद ही पता होगा। तो हेलो फ्रेंड नमस्कार। इसमें हम लोग हैं मिर्ज़ापुर ज़िले में स्थित लखनिया दरी वाटरफॉल के पास में और आपको बता दें कि यह उत्तर प्रदेश टूरिज्म में भी इसको जो है शामिल किया गया है। अभी हाल ही में कुछ दिन पूर्व ही इसके सौंदर्यीकरण के लिए जो है सैंतालीस लाख रुपए जो है करीब करीब सैंतालीस लाख रुपए जो है यहाँ पर इसको जो है कि अभी पास भी किया गया है और इसके संबंध में सौंदर्यीकरण का कुछ कार्य भी हुआ है, तो हम आपको दिखाएंगे उस साइड में। और फिलहाल देखिए आप यहाँ पर सामने देख पाएंगे लखनिया दरी हिनौता आरक्षित वन क्षेत्र स्वीकृत रेंज मिर्ज़ापुर वन जो वन प्रभाग मिर्ज़ापुर है और उसी के अंतर्गत देखिए यहाँ पर ये लखनिया दरी वाटरफॉल आता है। बहुत ही बहुतायत मात्रा में यहाँ पर भीड़ होती है और जैसा कि आप सामने देख पा रहे हैं यह गेट बंद है। गेट तो पहले से ही बंद रहता था, लेकिन बगल में ये देखिए जो कटीली तार है इसी से लोग यहाँ पर प्रवेश करते थे। ये कटीली तार नहीं हुआ करती थी और इसमें इसको बंद करने का क्या कारण है उसको भी हम आपको बताएंगे। तो थोड़ा सा हम आगे ले चलते हैं और बगल में देख पा रहे होंगे ये सब पहले क्या हुआ करता था कि टोटल यहाँ पर पार्किंग का क्षेत्र हुआ करता था। तमाम यहाँ पर गाड़ियाँ आपको हज़ारों की संख्या पर यहाँ पर खड़ी हुई मिलती थी, लेकिन इस समय ये पिछले वर्ष जो है ग्यारह जुलाई 2022 से और सामने हम आपको थोड़ा सा आगे चलेंगे तो बोर्ड भी दिखाएंगे कि आप सामने यहाँ पर देख सकते हैं लखनिया दरी और उत्तर प्रदेश टूरिज्म, यूपी नहीं देखा तो इंडिया नहीं देखा, हमें इसको भी शामिल किया गया था। और मिर्ज़ापुर के इस प्रकृति की छटा में आपको प्रकृति की ये धरोहर है और यहाँ पर लोग हज़ारों की संख्या में यहाँ पर श्रद्धालु पहुँचते थे। और अगस्त सितंबर, जुलाई अगस्त सितंबर जब भी बारिश स्टार्ट होती थी उसके बाद से ही ये सब जितने पहाड़ हैं आप पहाड़ भी देख पाएंगे, ये सब इसमें जो पतझड़ का इसमें सीजन चल रहा है तो सारे पत्ते झड़ चुके हैं। अन्यथा की स्थिति में जब यहाँ पर हरियाली वाली सीजन आता है, सावन का महीना जब चलता है तो उसमें बहुतायत मात्रा में यहाँ पर लोग पहुँचते हैं और अपने जो आनंद यहाँ पर लेते हैं टूरिज्म के तौर पर। और चूँकि जो कि शहर में जो लोग रहते हैं उनको इससे प्राकृतिक धरोहर में आना बहुत ही अच्छा लगता है, तो लोग यहाँ पहुँचते भी हैं और हज़ारों की संख्या में लाखों। पहला वाटर पार्क जो है पहले से यहाँ पर है और दूसरा वाटर पार्क जस्ट थोड़ा सा बगल में ही यहाँ पर बन रहा है और वो पूर्वांचल का नंबर वन वाटर पार्क होने वाला है, सबसे बड़ा वाटर पार्क। उनका कहना है कि जो पूर्वांचल में सबसे बड़ा वाटर पार्क हमारा ही होगा।
तो देखिए यहाँ पर जो टूरिस्ट थे निराश होकर के यहाँ से जा रहे हैं और यहाँ पर प्रतिदिन हज़ारों की संख्या में यहाँ पर टूरिस्ट आते हैं और निराश होकर के चले जाते हैं। चूँकि इसका रीज़न एक भी है कि यहाँ से लगभग ढाई किलोमीटर मुख्य हाईवे रास्ता है जहाँ पर कि ऐसा कोई बोर्ड नहीं लगाया गया जैसा बोर्ड यहाँ पर लगा हुआ है। आप सामने यहाँ पर देख सकते हैं कि चेतावनी के तौर पर दिया गया है कि 2022 में चुनादरी में स्नान करते समय अब तक जो है नौ लोगों को डूबने से मृत्यु हो गई है। उसके बाद से चुनादरी की तरफ जाना पूर्णतया प्रतिबंधित कर दिया गया और चुनादरी की तरफ जाने पर आपके खिलाफ जो है वो दंडात्मक कार्रवाई किया जाएगा, ऐसा बताया जा रहा है। आपको बता दें कि यह लखनिया दरी है। लखनिया दरी से लगभग अंदर एक से दो किलोमीटर की दूरी पर अंदर ही जो है चुनादरी है, जहाँ पर कि हज़ारों फीट की लगभग ऊंचाई पर वहाँ से पानी गिरता है। तो वहीं पर लोगों को जैसे कोई सेल्फी ले रहा था उससे गिर गया, लगभग नौ लोगों की मृत्यु जैसा बताया गया है। और ये ग्यारह जुलाई दो हज़ार बाईस से पूरी तरह से प्रतिबंध कर दिया गया है, इसको जो बंद कर दिया गया है। तो देखिए यहाँ पर भी आप एक बोर्ड देख पाएंगे, जीवन अमूल्य है, चुनादरी में प्रवेश प्रतिबंधित है और चुनादरी में जाने का प्रयास न करें अन्यथा आपके विरुद्ध कड़ी कार्रवाई, जो कानूनी कार्रवाई वो किया जा सकता है। शराब पीना, जो शराब पीना सख्त मना है, पहले से ही शराब प्रतिबंधित था। जब यहाँ पर लखनिया दरी जब लोग यहाँ पर आया करते थे टूरिस्ट, तब भी शराब ले जाना बंद था और इस समय भी इसका बोर्ड यहाँ पर देख पाएंगे। और यही बोर्ड हमारी शासन से एक अपेक्षा है कि यही बोर्ड जो है, एक बोर्ड आपको जो है कि मुख्यतः मुख्य गेट पर लगाना चाहिए, जिसके वजह से यहाँ भटक करके यहाँ पर पहुँचते हैं। अभी देख पा रहे होंगे एक फोर व्हीलर से यहाँ पर तमाम जो यहाँ के टूरिस्ट हैं वो यहाँ पर आए हुए हैं और निराश होकर के फिर से वापस जा रहे हैं। और बगल में देखिए तमाम दुकानें भी देख पा रहे हैं जो कि रोज रोजी रोटी लोग की चलती थी, लेकिन जब से लखनिया दरी बंद हो गया है इन लोग के जो है कि लाले पड़ गए हैं बनी है। और बैरिकेटिंग की बात करें तो यहाँ पर जाली लगा करके किनारे किनारे इधर भी और जहाँ पर मुख्य द्वार था वहाँ पर भी जाली लगा करके आगे उसको रोक दिया गया कि कोई भी व्यक्ति जो है कि इसके अंदर ना प्रवेश करे। आप जान ही रहे हैं कि कितनी खतरनाक स्थिति हो चुकी है। लोग यहाँ पर जैसे कि इतने लोग मरे हैं और लोग सोचते हैं कि वाटर पार्क है, कुछ इस प्रकार कंडीशन बनती है और उसमें आते हैं, कूदते हैं, इसकी गहराई का कोई पता नहीं होता। आप स्वयं ही यहाँ पर देख पाएंगे। थोड़ा सा मैं चलते हुए आपको यहाँ पर थोड़ा दिखाना चाहूँगा। और देख पा रहे हैं ये तमाम जो पत्थर हैं और इस समय तो ये सूखा हुआ है, नहीं तो बारिश के सीजन में इसमें से पूरी तरह पानी यहाँ से बहता है। तो जब इसमें कोई व्यक्ति कूदेगा या फिर उस प्रकार से जब यहाँ पर छलांग लगाएगा तो उसमें जो है कि उनको चोट लगने की संभावना रहती है, तो सर फटने का ही चांस रहता है। बाकी वाटर पार्क में तो समतल रहता है, उसमें ऐसी कोई समस्या नहीं होती है। शासन से हमारी यही गुहार है कि जो है कि इसको जो है कि अगर कोई भी और भी उपाय हो जो कि सेकेंडरी चीज़ें, इसके अंदर जो है जो है सिक्योरिटी जो बाहर लगाई गई है, तमाम पीएससी के बल लगे हैं, यूपी पुलिस यहाँ पर लगभग जो है आठ दस की मात्रा में यूपी पुलिस आठ दस की मात्रा में पीएससी बल लगे हैं। और यहाँ पर देखिए बगल में एक जो है कि पीएससी बल का जीप भी यहाँ पर खड़ा हुआ है, आप यहाँ पर उसको भी देख पाएंगे। तो यहाँ पर प्रतिदिन जो है कि यहाँ पर ये ड्यूटी लगी रहती है। तो वही चीज़ें अगर अंदर करके जो है कि जो प्राकृतिक वातावरण का जो आनंद है वो यहाँ पर अगर जो टूरिस्ट आते हैं उनको लेने दिया जाए तो ये बहुत अच्छी बात होगी। तो अधिक से अधिक इस वीडियो को शेयर करिएगा जिससे अधिक जो पुलिस के अधीक्षक हैं उन तक इस बात को यहाँ तक पहुँचाया जा सके। यहाँ पर लखनिया दरी फ़िलहाल तो बंद है और जो है कि अब यहाँ पर लोग आवागमन जो भी टूरिस्ट आते थे वो धीरे धीरे ख़त्म हो गए हैं। कुछ ही लोग जिनको जानकारी नहीं होती वहीं यहाँ पर पहुँचते हैं, फिर बाद में वो भी मायूस होकर के यहाँ से चले जाते हैं। और यहाँ पर सुरक्षा व्यवस्था लगी हुई है कि कोई इसके अंदर प्रवेश ना करे और जैसा कि अभी कटीली तारों से इसको घेर भी दिया गया है।
और बाकी आगे आगे देखिए भविष्य में क्या कदम प्रशासन उठाती है तो वो जो है कि हम आपके अपने चैनल के माध्यम से आपको अपडेट देते रहेंगे। तो जैसी भी जानकारी रहेगी हम आपको यहाँ पर प्रोवाइड कराने का प्रयास करेंगे। तो यह यह वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करिएगा। अपने दो बहुमूल्य शब्द कमेंट बॉक्स में जरूर डालिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करिएगा जिससे इस जानकारी को पहुंचाया जा सके। जो लोग भी यहाँ पर पहुंच रहे हैं इस समय ना निराश होकर के जा रहे हैं तो उनको निराशा ना हाथ लगे, इसलिए आप वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करेंगे तो अधिक से अधिक लोगों तक इस बात को पहुँचाया जा सकेगा कि फिलहाल जो है लखनिया दरी इसमें बंद है और आगामी भविष्य में जो भी कदम होंगे वो हम आपको अपडेट देते रहेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए thanks for watching this video. जय हिंद, जय भारत।